हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग Past Continuous Tense का वॉइस देखेंगे। देखिए, आप जानते हैं, आपको बताए हैं कई बार कि वॉइस में पहले ऑब्जेक्ट ही लिखा जाता है। तो ऑब्जेक्ट का पहला रूल देखिए, मतलब ये जो है पैसिव वॉइस का पहला रूल देखिए, इसका Past Continuous Tense का। पहले आप ऑब्जेक्ट लिखेंगे, ऑब्जेक्ट के अनुसार वाज वेयर का प्रयोग करेंगे, फिर बीइंग का प्रयोग करेंगे, फिर वर्ब का third form plus by plus S. सूत्र को देख करके आप बनाएँगे सेंटेंस को, कभी गलत नहीं होगा। तो देखिए, पहला एग्जाम्पल है I was reading a book. इसमें आई सब्जेक्ट है, वाज रीडिंग वर्ब है, ए बुक ऑब्जेक्ट है। तो ए बुक के उधर लाएँगे तो ए बुक के अनुसार वाज लगेगा। A book was being read by me, a book was being read by me. अब इसी तरह से आप जो है रूल नंबर टू देखेंगे निगेटिव का। पहला सिंपल का था, ये दूसरा निगेटिव का है। तो इसमें होगा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के अनुसार वाज नॉट या वेयर नॉट का प्रयोग करेंगे। सिंगुलर ऑब्जेक्ट होगा तो वाज नॉट का प्रयोग, प्लूरल होगा तो वेयर नॉट का प्रयोग, प्रयोग। उसके बाद बीइंग प्लस वर्ब का third form plus by plus S. तो इस तरीके से देखिए, he was not giving help, he subject है, वाज नॉट गिविंग जो है वर्ब है, हेल्प ऑब्जेक्ट है, तो हेल्प इधर आ जाएगा। तो help was not being given by him, help was not being given by him, ये निगेटिव का हो गया। इसी तरह से आप देखेंगे तीसरा रूल इंट्रोगेटिव का है, यानी वाज वेयर पहले आया रहेगा तो उसके लिए नियम लगाएँगे। तो पहले वाज वेयर रखेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट रखेंगे। अगर ऑब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो वाज लगाएँगे, प्लूरल होगा तो वेयर लगाएँगे। उसके बाद बीइंग का प्रयोग करेंगे, यानी जितने भी कंटिन्यूअस टेंस होते हैं उन, उनको पैसिव वॉइस बनाते समय हमेशा बीइंग का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि जो आई एन जी फॉर्म होता है उसी लिए बीइंग लगाया जाता है। तो was were plus object plus being plus verb का third form plus by plus S plus interrogative marks. जैसे were you speaking the truth, इसमें यू क्या है, सब्जेक्ट है, स्पीकिंग वर्ब है, द ट्रुथ ऑब्जेक्ट है। अब द ट्रुथ को आगे लाएँगे तो यहाँ वाज होगा, was the truth being spoken by you. इसी तरह से आप जो है रूल नंबर फोर देखेंगे, यदि क्वेश्चन वर्ड पहले आया है तो क्वेश्चन वर्ड को पहले लिखेंगे, फिर ऑब्जेक्ट के अनुसार वाज वेयर का प्रयोग करेंगे, फिर बीइंग लिखेंगे, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखेंगे, plus by plus subject plus question mark. जैसे why were you not giving him book, तो इसमें आप देख सकते हैं कि यू सब्जेक्ट है और गिविंग वर्ब है, और इसमें हिम भी ऑब्जेक्ट है और बुक भी ऑब्जेक्ट है। जैसा कि जानते हैं कि कभी-कभी दोनों ऑब्जेक्ट साथ में आते हैं, एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, दूसरा इनडायरेक्ट। तो जो पहला वाला ऑब्जेक्ट है उसी को लेकर बनाते हैं तो सेंटेंस आसान हो जाता है। तो हिम को इधर लाइए, तो इंट्रोगेटिव है तो वाई का वाई हो जाएगा, और ही के अनुसार वाज हो जाएगा, तो why was he not being given book by you.
इस प्रकार आप चारों रूल देख सकते हैं। पैसिव वॉइस में हमेशा आठ रूल होता है। अब ये आठ रूल से ज़्यादा आपको कहीं नहीं मिलेगा। अब उसके बाद रूल नंबर फाइव, और ये प्रत्येक एग्जाम के लिए मस्ट है, प्रत्येक जो है बोर्ड के लिए एग्जाम मस्ट है, चाहे सीबीएसई बोर्ड हो, चाहे यूपी बोर्ड हो, किसी भी बोर्ड के लिए ये अवेलेबल है। रूल रूल नंबर फाइव देखिए, वाट से अगर कोई सेंटेंस शुरू होता है तो वाट चूंकि सिंगुलर होता है तो इसके साथ what plus was being plus verb का third form plus by plus s plus question mark, इस तरह से इसका सूत्र बनेगा। सूत्र के हिसाब से सेंटेंस है what was he doing. जिस सेंटेंस में वाट अगर पहले आता है वो स्वयं ऑब्जेक्ट हो जाता है, वाट और होम दोनों। तो यहाँ पर बनेगा what was being done by him, what was being done by him. इसी तरह से स्टूडेंट आप देखेंगे रूल नंबर सिक्स, अगर कोई सेंटेंस होम से शुरू होता है तो इसके लिए स्पेशल जो है रूल होते हैं who plus was plus being plus verb का third form plus by plus s plus question mark. जैसे होम वेयर you calling, तो इसमें you subject है, कॉलिंग वर्ब है, तो आप होम को हु में चेंज करेंगे तो who was being called by you, who was being called by you. अब उसके बाद रूल नंबर सेवन देखिए, इसी तरह से हर जो है टेंस में आपको वॉइस के आठ रूल मिलेंगे। यदि सेंटेंस हु से प्रारंभ होता है, प्रत्येक जगह आप देखेंगे तीन चार रूल से ज़्यादा लोग नहीं बताते हैं, लेकिन पूर्णतः इसके आठ रूल होते हैं। मैं आठों रूल को आपको बताने का प्रयास किया हूँ। तो यहाँ पर हु देख रहे हो तो हु को बाई होम में चेंज करते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्ट के अनुसार वाज वेयर का प्रयोग करते हैं, प्लस बीइंग प्लस वर्ब का third form plus question mark. जैसे क्वेश्चन यहाँ, यहाँ पे who was requesting him, तो हु को चेंज करेंगे बाई होम हो जाएगा, हिम को इधर लाएंगे तो ही हो जाएगा, इसके अनुसार वाज रखे हैं तो by whom was he being requested. अब रूल नंबर आखिरी देखिए, रूल नंबर एट, अगर कोई भी सेंटेंस how much से, how many से, विच से प्रारंभ होता है तो उसके साथ ऑब्जेक्ट लगा रहता है। जैसा ऑब्जेक्ट होगा वैसा आप क्रिया लगाएंगे इसमें। जैसे how much या विच है, object plus was were plus being plus verb का third form plus by plus subject plus question mark. जैसे एक sentence which book were you buying, तो यहाँ हो जाएगा which book was being bought by you, which book was being bought by you. Hello guys, ये जो वॉइस आपको बताते जा रहे हैं, मैं एक क्रम से आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट का, कंटिन्यूअस टेंस का, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का एक सीरियल नंबर से मैं पढ़ाता चला जा रहा हूं और मेरा नया बैच स्टार्ट हो चुका है। इसको एक सीरियल नंबर से आप देखिए, मैं part one, part two, part three करके इसमें रखा हूं। यह जो Past Continuous Tense है पार्ट सेवन में है, तो इसको आप लोग क्रम से देखेंगे। यह प्रत्येक बोर्ड के लिए अनिवार्य होता है, चाहे यूपी बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, चाहे जो है कोई भी बोर्ड हो, सभी बोर्ड के लिए नियम है, क्योंकि ग्रामर का रूल सबके लिए एक जैसा होता है। यदि आपको ये सब नियम और ये जो है वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना मत भूलिए, क्योंकि हम लोग बहुत मेहनत करते हैं। Thanks, okay.